बहुत समय पहले एक जंगल में रानो नाम की चिड़िया अकेले ही पेड़ पर अपने छोटे से घोंसले में रहा करती थी। Rano chydia का पति का हाल ही में एक पेड़ से गिरने की वजह से इंतकाल हो चुका था। तब से रानो अकेले ही अपना जीवन बसर कर रही थी। Rano chydia ने अपने घोंसले में पांच अंडे दे रखे थे। उसका घोंसला इतना छोटा था कि पांच अंडों के अलावा एक चींटी के बैठने की भी जगह नहीं थी। इसीलिए चिड़िया हर समय घोंसले के बाहर एक टहनी पर बैठा करती थी और इसी डाली पर सोया भी करती थी। एक दिन Rano chydia घोंसले के बाहर बैठकर अपने अंडों की निगरानी कर रही थी कि तभी अचानक जंगल के तमाम पक्षी भाग दौड़ करने लगे। ये सुनकर Rano chydia पिंकी मौसी को आवाज़ लगाती है, पिंकी मौसी, ओ पिंकी मौसी।
अरे रानो, अभी तक तुम यहीं बैठी हुई हो, अपने अंडे लो और भागो यहाँ से।
पिंकी मौसी, क्या हो गया?
हमारे जंगल में एक जालिम चील आ गया है और वो पक्षियों के अंडों और बच्चों को खा रहा है, इसलिए हम सब अपने बच्चों को लेकर इस जंगल से भाग रहे हैं। तुम भी अपने अंडों को लेकर यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो वो जालिम चील तुम्हारे अंडों को खा जाएगी।
इतना कहकर पिंकी मौसी वहां से चली जाती है। ये बात सुनकर Rano chydia काफी डर जाती है। ए खुदाया, अब मैं क्या करूं? मेरे पास तो पांच अंडे हैं, मैं इनको एक साथ नहीं ले जा सकती। या खुदाया, अब मैं क्या करूं? Rano chydia बहुत परेशान हो जाती है। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि कैसे अपने अंडों को उस चील से बचाए। तभी Rano chydia की नज़र उस पेड़ के पत्तों पर पड़ती है तो वो एक एक करके उनको तोड़कर अपने घोंसले और अंडों को छुपा लेती है। अब वो चील मेरे अंडों को नहीं देख पाएगी और ये महफूज रहेंगे। तभी वो चील वहां आ जाती है और Rano chydia उस चील को देखकर डर जाती है और पास के दरख्त की डाली में छुप जाती है। चील Rano chydia के घोंसले के पास जाकर बैठ जाती है। अरे बाप रे, ये चील तो मेरे घोंसले के पास जाकर बैठ गई है। अगर इसे पता चल गया कि करीब एक घोंसला है जिसमें पांच अंडे रखे हुए हैं तो वो इन अंडों को खा जाएगी।
हा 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 हा, इस जंगल के तमाम पक्षियों के अंडों और बच्चों को मैं खा जाऊंगा।
तभी चील की नज़र उन पत्तों पर पड़ती है जहां Rano chydia का घोंसला था।
अरे यहाँ इतने सारे पत्ते कहाँ से आ गए? चलो देखता हूँ क्या है इसके नीचे।
तभी चील इन सारे पत्तों को हटा देता है। वो जैसे ही उन पत्तों को हटाता है, उसे घोंसले में पांच अंडे दिखाई देते हैं। इन अंडों को देखकर चील बहुत खुश हो जाता है और चील के मुंह में पानी आने लगता है।
अरे वाह, यहाँ तो पांच अंडे हैं, आज तो मजा ही आ जाएगा।
तभी Rano chydia उड़कर फौरन वहां आ जाती है। अरे चील भैया, आप ये क्या कर रहे हो?
मैं इन पांचों अंडों को खाने जा रहा हूँ। अंडे तो मुझे बहुत पसंद है। इन अंडों से मेरा पेट पूरा भर जाएगा।
अरे नहीं नहीं चील भाई, इन अंडों को मत खाइए, इससे आपका पेट खराब हो जाएगा।
अरे क्या वाकई इन अंडों को खाने से मेरा पेट खराब हो जाएगा? फिर तो मैं इनको जरूर खाऊंगा।
ये सुनकर Rano chydia सोचती है, लगता है ये चील तो पागल है, ये ऐसे नहीं समझेगा, इसे अपने तरीके से समझाना पड़ेगा। अरे चील भैया, ये तो जादुई अंडे हैं, जादुई अंडे। ये किसी अनजान पक्षी का घोंसला है। उसने इस घोंसले में सिर्फ एक अंडा दिया था, फिर पता नहीं वो कहाँ चले गए। फिर एक से दो अंडे बन गए और दो से तीन, फिर तीन से चार और ऐसे ही चार से पांच अंडे हो गए चील भैया। जंगल के पक्षियों ने जब ये देखा तो कोई भी पक्षी इन अंडों के करीब नहीं आता, इसीलिए आप भी इन अंडों को मत खाएं, वरना आपके साथ क्या होगा इस बात का अंदाज़ा आप भी नहीं लगा सकते।
अरे वाह, ये अंडे खुद ब खुद एक से दो, फिर दो से तीन और तीन से चार और इसी तरह चार से पाँच हो गए। इसका मतलब है ये पाँच से छः और फिर छः से बढ़कर एक दिन हजार भी हो सकते हैं। फिर तो मैं इन अंडों को ले जाकर अपने घोंसलों में रखूंगा और जब पूरे एक हजार अंडे हो जाएंगे तो मैं इनको बेचकर बहुत सारे पैसे कमाऊंगा और बहुत अमीर हो जाऊंगा। अच्छा बहन, क्योंकि ये किसी अनजान पक्षी का घोंसला है, इसीलिए अब तुम यहाँ से जाओ।
फिर Rano chydia वहाँ से चली जाती है और बगल वाले दरख्त पर जाकर बैठ जाती है और अपने अंडों और घोंसलों पर नजर रखने लग जाती है। ये चील तो मुझे पागल लगता है, मैं इसे क्या कह रही हूँ और ये तो उल्टा ही चल रहा है।
ओ अंडे, जल्दी से एक हज़ार अंडे हो जाओ।
अब चील उस घोंसले पर ही रहने लगा और बहुत समय इसी तरह गुजर जाता है, मगर वो पांच अंडे वैसे के वैसे ही रहते हैं। जब चील ये देखता है तो बहुत गुस्सा हो जाता है और रानो चिड़िया को आवाज़ लगाता है।
अरे चिड़िया, कहाँ हो चिड़िया बहन, यहाँ आओ।
Rano chydia जो कि साथ वाले पेड़ पर ही बैठी अपने अंडों पर नजर रखे हुए थी, चील की आवाज़ सुनकर वहां आ जाती है।
तुमने तो कहा था कि ये अंडे पाँच से छह हो जाएंगे, मगर ये तो अभी भी पाँच ही हैं।
तभी Rano chydia बहुत सोचने के बाद कहती है, अरे चील भाई, ये तो जादुई अंडे हैं और ये तभी पड़ते हैं जब इनको कोई नहीं देख रहा होता। अगर आप इनको देखते रहोगे तो ये तो पांच ही रहेंगे। चील भाई, आप ऐसा करें, आप रात को सो जाया करें, फिर सुबह उठेंगे तो अंडे की तादाद बढ़ जाएगी।
अगर ऐसा ही है तो मैं आज रात गहरी नींद सो जाऊंगा।
फिर चील रात को गहरी नींद सो जाता है कि तभी Rano chydia के एक अंडे से बच्चा निकल आता है। ये देखकर Rano chydia फौरन अपने घोंसले के पास आ जाती है। अरे वाह, मेरे एक अंडे से बच्चा निकल आया, मुझे जल्द ही इस बच्चे को ले जाना होगा। अगर इस चील ने देख लिया तो ये तो मेरे बच्चे को खा जाएगा। Rano chydia का बच्चा जैसे ही आवाज़ करने लगता है, वो उसे अपने पैरों से पकड़कर दूसरे पेड़ पर ले जाती है। तभी बाकी चार अंडों से भी बच्चे निकल आते हैं। चलो, मेरे पांचों अंडों से बच्चे निकल आए हैं, अब मैं इन बच्चों को लेकर कहीं दूर चली जाती हूँ। फिर Rano chydia अपने बच्चों को लेकर कहीं दूर चली जाती है। सुबह जब चील उठता है तो उसे सिर्फ अंडों के खाली खोल दिखाई देते हैं और Rano chydia भी उसे कहीं दिखाई नहीं देती। इस पर चील को बहुत गुस्सा आता है, मगर वो समझ जाता है कि Rano chydia ने उसे बेवकूफ़ बनाया है और उसे कुछ हासिल नहीं होता। इधर Rano chydia अपने पांचों बच्चों के साथ हंसी खुशी रहने लग जाती है।